तो ये रोड तो अभी बने जी, हमने ज़िंदगी में रोड ही नहीं देखे थे।
अभी चल पाएगी नहीं?
नहीं, नहीं चला सर।
और हेडपंप?
नहीं, ये भी नहीं चला सब।
सब
सब पूरी हम तन मन से धन से सब बीजेपी के साथ। ऐसा विकास किसी ने पिछले पाँच साल में करा ही नहीं है।
एक बीजेपी पार्टी मात्र ऐसी पार्टी है जो मतलब कि एक अपने बल पे लड़ रही है। यहाँ पे अच्छा उनका दबदबा है, मतलब कि अच्छी उनकी छवि है बीजेपी सरकार की।
चोरी चारी तो नहीं होती आसपास? अब पहले क्या सीन था?
नहीं जी, कोई पहले तो जी बहुत दंगा फसाद होते रहते थे, अब चार पाँच साल से
सुरक्षा सब ठीक है?
सब सुरक्षा बढ़िया है, पहले से व्यवस्था सही है।
और भाजपा ने जितना विकास किया है उसके अनुसार वोट तो भाजपा को देने का ही हमारा अधिकार बनता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV और मैं हूं Yudhishthir Upadhyay. इस वक्त मौजूद हूं मैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश के Baghpat जिले में और ये गांव है Sunheda. इस वक्त मौजूद हूं मैं हरिजनों की बस्ती में, यानी दलित भाइयों की बस्ती में। उनसे भी जानते हैं कि वाकई यहाँ कुछ काम हुआ या नहीं। पांच साल से वो क्या खुश हैं योगी सरकार से, जिस तरह से काम किए गए हैं, बड़े बड़े वादे किए जा रहे हैं, दावे किए जा रहे हैं, उनकी सच्चाई क्या है, हकीकत जानने के लिए आया हूं। और यहाँ के मुद्दे इस बार क्या होंगे चुनावी जंग में, रण में, वो भी जानने की कोशिश करूंगा। सीधे सीधे चलता हूं, या तमाम लोग हैं, बुजुर्ग भी हैं, सबसे एक एक करके बात करता हूं। क्या नाम है आपका?
सुनील।
तो क्या कुछ लगा, कुछ काम हुआ?
हाँ, योगी जी ने काम करवाया बढ़िया, और क्या नाम है उसका, विकास भी अच्छा हो रहा है, राशन पानी बिजली सब ठीक ठाक मिल रहा है हमें।
राशन मिल रहा है टाइम से?
हाँ, सब कुछ सब कुछ ठीक
घर वर मिल रहा है, वो भी मिला है किसी को? नहीं,
घर वर भी, घर तो यहाँ तो घर मिले नहीं, बाकी तो सारे काम बढ़िया हो रहे बढ़िया।
विधायक साहब कभी मिलते हैं, आते नहीं आते?
अब आते रहते हैं, महीने में दो महीने में हमारी खबर लेते रहते हैं सबकी।
तो क्या कुछ लगा पाँच साल में?
वैसे यहाँ विकास अच्छा हुआ है हमारे यहाँ पर। जैसे छोटी छोटी पार्टियाँ तो देखो गठबंधन करती रहती है, जैसे आरएलडी है, सपा है, ये तो गठबंधन कर ही रहे हैं। एक बीजेपी पार्टी मात्र ऐसी पार्टी है जो मतलब कि एक अपने बल पे लड़ रही है। यहाँ पे अच्छा उनका दबदबा है, मतलब कि अच्छी उनकी छवि है बीजेपी सरकार की।
जैसे अब मैं बात करूं कि दलित समाज के लिए कुछ क्या बीजेपी कुछ खास कर रही है, पिछली सरकारों ने कुछ किया? आवाज कौन सी पार्टी बनी है वैसे?
नहीं नहीं, बीजेपी पार्टी अच्छी पार्टी है।
यहाँ परिवारवाद नहीं है?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ है, जातिवाद नहीं है यहाँ पर।
यहाँ सब कुछ ठीक चलता है, जो भी है सब देश हित में।
सब अच्छा है।
तो सड़क, पानी, बिजली, कुछ यहाँ स्वास्थ्य व्यवस्था ठीक है?
बिल्कुल सब अच्छी चीज चल रही है, राशन भी अच्छा मिलता है यहाँ पर। और यहाँ
हमें रोड भी दे दिया, एक रास्ता बना दिया हमें, रेल रेलवे लाइन क्रॉस करके अंडरपास में पानी भर जाता, निकलने का रास्ता नहीं रहा था। अब हमारे लिए सड़क बन रही खेकड़ा जाने के लिए।
सड़क की व्यवस्था एकदम दुरुस्त हो गई है।
हाँ, अब बन रही है, वो धीरे धीरे काम हो रहा है उस पर।
कोटे से हुआ है।
विधायक जी के कोटे से हुआ है। हाँ जी, हमें क्या था, अगर हम जा रहे थे अंडरपास से तो हमें बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा था। जैसे मान लिया हम बारिश में जाते थे तो निकल नहीं सकते थे। अब ये चीज़ जो है हमारे सभी गांव वालों ने धामा जी के विधायक जी के सामने रखी, तो उसको रखने के बाद में धामा जी ने इस पर विचार किया। विचार करने के बाद में अब एक सीधी सीधी सड़क निकल रही है जो सीधा Sunheda से खेकड़ा तक जाएगी। तो इससे क्या होगा, एक तो हमारा आने जाने का टाइम भी कम लगेगा और हम जो है इन सभी मुसीबतों से बच जाएंगे।
लेकिन ये सपा आरएलडी का गठबंधन है, टक्कर देने का।
मैंने अभी क्या बोला, मैंने अभी क्या बोला, कल को ये भले ही सपा आरएलडी भूल जाइए, कल को ये BSP से आ जाइए, हमारा वोट इन्हीं के साथ रहेगा। हमारे यहाँ का माहौल उन्होंने ऐसा बना रखा है, हमारे साथ कोई जाति भेदभावना नहीं है, किसी भी तरीके का कोई मुद्दा नहीं उठता। हम यहाँ पे एक पूरी जो पूरा जो गांव है एक परिवार समाज की तरह रहता है और हमारे सुख दुख में हमारा जो हमारी जो पट्टी है, हमारा जो गांव है हमारे साथ रहता है और हमें इससे अच्छा कुछ नहीं चाहिए।
वैसे एक बात बताओ मुझे, पिछली सरकार की बात करूं, सपा सरकार, अब सरकार की बात कर रहा हूं विधायक से छोड़ के, सपा सरकार हो या फिर अखिलेश सरकार, सुरक्षा और ये जो सारी स्थिति है, सड़क, पानी, बिजली, किस में अच्छी रही?
नहीं देखो, ये तो क्लियर सबको दिख रहा है कि ये तो भाई बीजेपी सरकार में अच्छा रहा है। सड़क ले लो या बिजली ले लो या अब जो है मेडिकल सुविधा ले लो, अब तो ये अच्छा चल ही रहा है योगी सरकार में।
पहले क्या चलता था?
पहले तो बस यही था, अगर यहाँ से बड़ौत तक भी जाना पड़ जाए तो हमें गड्ढों में जाना पड़ता था, मतलब जो रियल है। या मैं यहाँ से दिल्ली ड्यूटी करता हूँ, अगर मैं दिल्ली के लिए जाता था तो मतलब इतने गड्ढे थे, इतनी धूल होती थी कि हमारी आंखें ही फूटने लगती थी। अब मतलब सब कुछ अच्छा चल रहा है।
सब कुछ अच्छा चल रहा है। ये, ये कितनी सच्चाई इनके बात में?
हाँ जी, सच्चाई है जी, बढ़िया जी। गांव वाले सभी मतलब सब हमारे साथ हैं, विधायक भी हमारे साथ है, सब बहुत बढ़िया काम करे अच्छा, और हम उसी के साथ हैं। जैसे हमारे गांव हमारे साथ है, उसी साथ सबका साथ सबका विकास,
सबका साथ सबका विकास, मतलब बीजेपी अच्छे तरीके से काम कर रही है,
अच्छे से कर रहे हैं। जिस तरफ हमारी पट्टी रहेगी या गांव रहेगा, हम भी उसी तरह से उनके साथ रहेंगे।
उनके साथ ही रहेंगे। राशन वाशन मिल रहा है नहीं?
हाँ, सब बढ़िया मिल रहा है, राशन वासन सब बढ़िया मिल रहा है, सब काम बढ़िया हो रहे हैं, सब सुरक्षा बढ़िया है, पहले से व्यवस्था सही है।
सुरक्षा सब ठीक है एकदम। और ये सपा आरएलडी का गठबंधन कुछ कमाल करेगा कि इधर?
भाई वो हम कह नहीं सकते इस बारे में।
कुछ तो देख रहे होंगे, माहौल तो देख रहे होंगे कुछ।
हम माहौल क्या देख रहे हैं, हम तो अपना माहौल देख रहे हैं, जो जो है सही है। हमारा ये जो योगी धामा जी बढ़िया आदमी है, पहले से वोट इसे देते आ रहे हैं और देते ही रहेंगे। आगे जो जैसा भी होगा वो जैसे हमारे गांव करेंगे या पट्टी करेगी उसी के साथ हम हैं।
आप मतलब बीजेपी के तरफ मन बना चुके हैं पूरा। तो आपको क्या लगा पांच साल में कुछ?
बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा कार्य किया है बीजेपी के साथ में, और बीजेपी ने हमारे यहाँ हर तरह से सभी सुविधाएं दे दी हैं, इसलिए हमारा सबका मन बीजेपी की तरफ ही है और हम चाहते हैं कि हमारा ये नेता हमेशा के लिए बरकरार रहे।
योगी जिंदाबाद है फिर।
हाँ जी, योगी जिंदाबाद है।
और ये गठबंधन करके आगे आठ आठ नौ नौ पार्टियां फिर कैसे जीतने देंगे ये सब लोग?
ऐसा कुछ नहीं है, पार्टी में वोट का अपना मन होता है, जहां विकास होगा वहां वोट होगी।
और भाजपा ने जितना विकास किया है उसके अनुसार वोट तो भाजपा को देने का ही हमारा अधिकार बनता है।
बाकी ये सब जो चल रहा है उससे गठबंधन से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं।
कोई फर्क नहीं पड़ने वाला गठबंधन से।
पूरे मन के साथ दिल ठोक के देंगे बीजेपी।
हाँ, मन के साथ दिल ठोक के देंगे बीजेपी को वोट।
क्या नाम है ताऊ जी आपका?
अजी हमारे पर तो कुछ कहना कहना आता ही नहीं है और कोई।
तो क्या लगा पाँच साल में कुछ ठीक हुआ?
जी पाँच साल हमारी हो रही है और आगे चलती रहेगी।
हाँ,
जैसे भी बीजेपी है, ये हमारा बहुत बालक है।
हाँ,
यहाँ भी जिस टाइम में आवे आपका बच्चा है, आपका गांव है, सब जो कुछ भी है जो करो तुम करो मंजूर करो। ये धामा का तो खबर है तो धामा का जो हिसाब है जो हमारे यहाँ है, हमारा बच्चा है, हमारा काम है, जो कुछ भी वो कर देगा वो ठीक कर देगा।
बढ़िया काम किया उन्होंने, सुनते हैं एकदम।
ये बढ़िया काम है बिल्कुल है।
तो क्या नाम है आपका?
शमसुद्दीन कह दीजिए,
अच्छा शमसुद्दीन जी, बढ़िया लगा विकास। ये कहते हैं, ये कहते हैं कि मुसलमान खौफ में आ जाते हैं जब बीजेपी की सरकार आती है, ऐसा कुछ नहीं है, सब एकदम बढ़िया चल रहा है।
बढ़िया लगा, कोई नहीं है, नहीं सब एकदम है।
वेद प्रकाश जी, आपको कुछ पाँच साल में क्या कुछ अच्छा लगा? पांच काम बताइए मुझे कुछ अच्छा।
अच्छा जी, हमारे जो है ये धामा जी ने ये रोड बनवाया है जी, ये, ये, ये हमारे Sunheda गांव से खेकड़े जाने के लिए। हम तो जी जो कोई भी आए, कोई जो विकास करेगा, बढ़िया विकास करेगा, जो नेता बढ़िया विकास करेगा, हम तो उसके साथ रहेंगे।
अच्छा, बीजेपी ने किया पाँच साल में कुछ?
हाँ जी, हाँ जी, बहुत कुछ किया जी बीजेपी।
चोरी चारी तो नहीं होती आसपास अब?
नहीं जी, कोई चो पहले तो जी बहुत दंगा फसाद होते रहते थे, अब चार पाँच साल से ठीक।
पहले क्या सीन था? सब ठीक हो गया, राशन मिल रहा है, बिजली बिजली टाइम से आ रही है, पुलिस वुलिस सुनती है नहीं सुनती अब?
हाँ जी, राशन मिल रहा है। हाँ जी, सब टीम से।
कभी भी काम कुछ पड़ता हो थाने में कहीं भी तो पहले से स्थिति बदली है,
हाँ जी, जो भी काम है पुलिस का वो अपना काम फिट कर।
हिट हो गया। अच्छा, क्या नाम है आपका?
राजेश।
अच्छा राजेश जी, क्या लगा, कुछ लगा है पाँच साल में या फिर वही परिवर्तन आने वाला है कुछ?
पाँच बहुत तरक्की कर गया इसने हर चीज़ में, रोज बिजली, पानी, सड़क, देश के लिए ऐसा विकास किसी ने पिछले पाँच साल में करा ही नहीं है जितना ये धामा जी बार बार गांव में भी आते रहे, एक दो महीने दो चार महीने में सबका पता लेते हैं। और सब ये रेलवे की समस्या सब इन्हीं के उस बीजेपी के वजह से हुई है। धामा जी बहुत अच्छे नेता है यहाँ के। और हम
और ये ये जो गठबंधन आया है निकल के, इसका क्या होगा?
ये कुछ नहीं, ये सब फेल हो जाएंगे सब।
साइकिल चल पाएगी नहीं?
नहीं, नहीं चला सर।
और हेडपंप
नहीं, ये भी नहीं चला सब।
सब
सब पूरी हम तन मन से धन से सब बीजेपी के साथ है। योगेश जी, धामा जी और बीजेपी, ये मोदी जी, योगी जी, इन्होंने बहुत अच्छा काम करा है अभी तक।
अच्छा, अच्छा काम लगा, सुरक्षा उरक्षा मजबूत हुई है पहले से।
हम्म, बहुत ही अच्छा। हर चीज़ की सुरक्षा सब सुरक्षित है।
पहले क्या पहले क्या स्थिति थी?
पहले तो सब ऐसे ही था मामला, लड़ाई झगड़ा ना कहीं सुनवाई होती ना कुछ, इसलिए इनका शासन बहुत अच्छा शासन है।
बढ़िया लगा।
हाँ, बहुत ही अच्छा है। हाँ।
और भी लोग हैं यहाँ पे, मैं जानने की कोशिश करता हूँ, महिला हुई हैं उनसे भी जानता हूँ। तो आप भी बताइए कुछ, आप भी बताइए ना, आप कहाँ जा रहे हैं, आप भी सुनिए। तो क्या लगा, राशन वासन मिलता है?
हाँ, राशन तो यहाँ पे खूब मिलता है, टाइम से मिलता है सब कुछ।
टाइम से मिल रहा है?
यहाँ बहुत अच्छी सुविधा हो रही है, खूब ही अच्छा है, सड़क वड़क सब अच्छी बनवा दी, सब कार्य अच्छा चल रहा है यहाँ पर।
पहले कहते थे कि सात बजे के बाद अगर महिला निकलती थी सड़कों पर दिक्कत होती थी।
बहुत दिक्कत होती थी, पानी भर जाते थे, गड्ढे इतने गहरे गहरे थे यहाँ पे, चला नहीं जाता था।
नहीं, पहले पहले बोलते थे कि भैया सड़क पर निकलो तो कट्टेबाज मिलते थे, कुछ भी करते थे, वो सब बंद हो गया।
हाँ हाँ, ऐसे ऐसे होता था, कोई सब बंद हो गया, कोई भी लूट लेता था, खेत में जाने की भी वो समस्या नहीं थी लेडीज़ को, कोई खेत में भी नहीं जा सकती थी, इतनी परेशानी थी। अब कोई कुछ नहीं है, अब बहुत अच्छा चल रहा है।
तो कुछ लगा पाँच साल में क्या ऐसे ही वो सब चल रहा है?
हाँ जी, बहुत विकास करा, सड़क, पानी, बिजली, राशन कार्ड, राशन कार्ड टाइम पे मिल रहा है राशन, सड़क बढ़िया बना दी, शिक्षा भी सही हो रही है।
हम्म हम्म थोड़ा आवाज थोड़ी सी निकाल के। बिजली आ रही है?
हाँ जी, बिजली चौबीस घंटे है।
सड़क पड़क है भी है ना है? झूठ बोल रहे हो।
हाँ जी, सड़क तैयार है।
और मन कहाँ है इस बार?
बीजेपी के देंगे।
बीजेपी को ठोक के बिल्कुल मन बना लिया, अच्छा, आपको क्या लग रहा है पाँच साल में कुछ स्थिति बदली या फिर परिवर्तन होने वाला है इस बार?
हाँ, ठोक के मन बना लिया।
नहीं जी, बदली जी, बहुत बदली जी।
हैं? क्या बदला है? मुझे लग रहा है कह रहे हैं अखिलेश यादव तो कहते हैं फीता ही तो काटते हैं योगी और कुछ नहीं करते।
हाँ जी नहीं, काम किए, धरातल पे काम किए, बताओ कौन सा काम ना किया।
हम्म कह रहे हैं जितने रोड हैं वो मेरी फीता काटे हैं सारे इन्होंने।
हाँ जी नहीं, ये बताइए हमारा खेकड़ा जाने का कोई भी रास्ता नहीं था, खेकड़ा इतने आराम से चले जाओ, इतना सीधा रास्ता बन गया ना, अंडरपास में पानी भरा रहता, कहीं को भी नहीं जाया जाता।
हम्म
और आज लो हमने रोड तो देखे ही नहीं थे, जैसे ये देहरादून वाले पे काम चल रहा, पेरीफेल बन गया है, ये सहारनपुर रोड बन गया है, मेरठ वाला बन गया है, तो ये रोड तो अभी बने जी, हमने ज़िंदगी में रोड ही नहीं देखे थे।
लोग कह रहे हैं अखिलेश यादव के इन्होंने तो बहुत महंगाई कर दी, महंगाई पेट्रोल डीजल सब बढ़ा के फेंक दिया।
देखो आबादी के हिसाब से महंगाई तो बढ़ेगी, उसे कोई नहीं रोक सकता।
हम्म
महंगाई तो थोड़ी बहुत बढ़ेगी, आबादी हो रही है उस हिसाब से खर्चा बढ़ रहा है, वो तो हो रहा, उसको कोई नहीं सरकार रोक सकती।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
सुखदर्शन।
अच्छा सुखदर्शन जी, आप करते क्या हैं?
खेती करता हूँ जी, किसान हूँ।
क्या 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 बोते हैं खेत में?
गन्ना बोता हूँ, गेहूँ बोता हूँ, ज्वार बोता हूँ।
अच्छा, ग, ग, गन्ना का पैसा मिलता है टाइम पे? नहीं, कितने दिन में मिल जाता है?
टाइम पे मिल रहा जी। पिछली बार का भी आ चुका और अब नया पेमेंट भी आ चुका।
हम्म अच्छा, मतलब कितने दिन लगता, लगभग कितने लग जाते हैं?
बीस पच्चीस दिन तो जी लगते हैं ज़रूर।
और पहले क्या स्थिति थी?
पहले तो जी पिछली बार का पिछली बार मिलता था।
एक एक साल बाद मिलता था।
हाँ जी,
अब तो जैसे पच्चीस रुपये बढ़े हैं उससे कुछ राहत मिली है?
बहुत राहत मिली, दो हज़ार रुपये उसके मिल रहे सम्मान निधि के जी मिलते हैं जी, खाते में ट्रांसफ़र होकर आ जाते हैं तुरंत, किसी के बीच ओलिया की जरूरत नहीं, सीधे खाते में आते हैं।
अच्छा, दो हजार मिलते हैं तम सीधे ही आते हैं। और पहले स्थिति क्या थी?
पहले तो, तो एक बार सूखे के मिले थे, उसमें पटवारी ने और उसने सबने बांट लिए थे, हमको कुछ भी ना मिला था, किसी का पचास रुपये, किसी का बीस रुपये, सीधे खाते मारे, किसी का बिचौलिया की जरूरत ही नहीं, ना पटवारी की ना कानूनों की।
हम्म हम्म हम्म।
काम को विकास को वोट दिया जाएगा यहाँ से।
अच्छा, विकास बीजेपी ने किया है।
हाँ जी, बीजेपी ने किया है,
अच्छा, बाकी सब ऐसे ही चल रहा है मामला।
वैसे ही चल रहा जी और तो।
तो कुल मिलाकर साफ है कि यहाँ से जो अधिकतर लोग हैं, अधिकतर क्या सारे लोगों ने मैंने बातचीत की, ये दलित बस्ती है, यहाँ हरिजन रहते हैं, एक मुस्लिम अंकल भी थे, उन्होंने भी बात की अपनी और सबने अपनी अपनी बात बेबाकी से रखी और यहाँ बताया कि किस तरह से यहाँ पर विकास हुआ, क्या कुछ मुद्दे थे, उन पर चर्चा की हमने और जानने की ये कोशिश की क्या विधायक जी आते हैं, तो बताया कि बिल्कुल आप साधारण तरह का आप कभी भी मिल सकते हैं विधायक जी से। तो यहाँ पर जो आवाज़ है वो ये निकल के आई है कि यहाँ विकास पर वोट दिया जाएगा। यहाँ की जो गांव की स्थिति है, यहाँ सड़क की स्थिति बेहतर हुई है, जाम की स्थिति थी, बता रहे थे पानी भरता था सड़कों पे, तो वहाँ जो है पानी की स्थिति को ठीक किया गया और किसानों को पैसा जो है टाइम से मिलता है। तो हमारी Capital TV की टीम लगातार दौरा करती रहेगी, जानने की कोशिश करते रहेंगे। ये Baghpat का गांव है, तो हम लगातार देख रहे हैं कि मिजाज क्या है इस बार। तो पल पल की आप तक खबरें तमाम पहुंचाते रहेंगे और जनता का क्या है मूड और किन मुद्दों पर वोट होगा और किसको मिलेगी चोट, आप तक तमाम जानकारी पहुंचाते रहेंगे। कैमरामैन रवि आर्य के साथ मैं Yudhishthir Upadhyay, Baghpat. नमस्कार।